कि हलो प्रेंट वालकम बेक तो माई यूटूब चैनल डॉक्तर संजे में रिभी दने जा रहा हूं पतंजली का अस्वोसिला के अप्सूल के बारे में इसका मेनुप पूस्चर यानि इसको बनाती है पतंजली इसमें दो एनिगरियंट इस दवा में मिला होता है एक होता है अस्वोगंदा रहता है शिलाजित इसलिए इसका नाम रख रखा गिया है असोगंदा तो बहुत ही बीमारीयों में इसका उप्योक किया जाता है और शिलाजित भी जैसे कि गमधी रूख से गठियावाद जैसे जोइन्ट-ट्योइंट में जो प्यन होता है वो भी इस परियोग करने से अपरी अठियावाद की समय से दिरे दिरे अट जाएगी डाइबिटीज के रोगी यानि की सुगर से जूज रह बेकती को भी अनुटी पावर बढ़ाने की छमथा इस गोली में होती है और सुगर होने का अनसर बहुत ही कमजोर हो जाता है जो आपको यह गो कर टेंशन थब हो तो भी इसका कि जह से मिटादेगी हो भी मारी और रही बात अन्द्रिक प्रोसम के जो आंद्रिक प्रोडम होता है यह मैं तयुक्त कि का अले होले लिंग में रैंप से बनता हो नाइटपोल के और समीश्चा हें तो उन सारी समीश्चा को अशित दवह यह बहुत ही मजबूत कर देता है तक कि आपका दिमाग बिलकुल तंदुरुस्त रहे आपकी अगर नीद नहीं आ रहे हो अनिंद्रा की समझ चाहिए अगर आप में हो गई तो भी आपको यह दवा चिक कर देगा यह दवा लेने के बाद आपको दिरे-दिरे दो से पांच द अगर आप एक महिना भी लागातार खाएंगे तो भी कोई दीकत नहीं पड़ेगी क्योंकि इसमें अंग्रेजी दवाँ का मिश्टन नहीं यह स्री अधिक दवा इसका कोई साइड नहीं होता है अठारा बस के नीचे ब्यक्ति इसका परियोब ना करें अठारा बस से उपर परियोब करें पतंजलिया असोसिला पहुत ही कार्णों का राम्बान ओसती है यह पहुत ही बीमारियों को यह ठीक करता है आपकी अगर वजन बढ़ रही हुआ तो भी वजन को बढ़ने ने देगी क्योंकि आपका उसको रोप्ठाम करने की शमताब्स में होती है तो एक द करना मुदाइं करना बुदाइं को एंक भी तास्थाइं का बूलाच